माँ, मैं अपना डिसीजन ले चुकी हूँ। प्लीज मेरा बैग छोड़ दीजिए और मुझे यहाँ से जाने दीजिए। मैं अरमान से शादी करके उसके साथ खुश रहूंगी। बेटा, तू मेरी बात क्यों नहीं समझ रही है? ऐसे गरीब परिवार में शादी करके तू कैसे खुश रहेगी? मटर पनीर पुलाव खाने वाली सूखी रोटी सब्जी खाकर कैसे रहेगी? महल में रहने वाली झोपड़ी में कैसे रहेगी? तूने मुझे जब ये सब बताया तो मैं तेरे ससुराल पता करने गई थी। मुझे एक परसेंट भी वो घर ऐसा नहीं लगा जहां तू एक मिनट भी रह पाएगी। प्लीज माँ, भले ही आपने मुझे इस महल जैसे घर में पाल पोस कर बड़ा किया हो, लेकिन आज भी अकेलापन ही लगता है, क्योंकि आप अपनी किटी पार्टी में व्यस्त रहती हो, पापा अपनी बिजनेस मीटिंग में। लेकिन जब मैं उस घर में जाऊंगी तो वहां मेरे पास सास ससुर नंद देवर सब होंगे। जब वो सब मुझे प्यार करेंगे तो गरीबी के दिन भी हंसते हंसते काट लूंगी मैं। प्लीज जाने दीजिए मुझे यहाँ से। वैसे भी मैं आपकी कोई इकलौती बेटी नहीं हूँ। अपनी दूसरी बेटी के लिए आप अपने सारे अरमान पूरे करना। फिलहाल वो यूएस में है। मैं नहीं छोड़ूंगी तेरा बैग, मैं नहीं जाने दूंगी तुझे यहाँ से। तू क्यों नहीं समझती है? मैं तुझसे बहुत प्यार करती हूँ। मैं भी आपसे बहुत प्यार करती हूँ और अरमान से भी प्यार करती हूँ। आपको थोड़े दिनों में खुद समझ आ जाएगा। पंजीरी अपना बैग खींचकर अपने अमीर घर से चली जाती और अरमान के पास मंदिर में पहुंचकर उसके साथ सात फेरे लेकर अपने झोपड़ी जैसे ससुराल में पहुंच जाती है। फाइनली मैं अपने ससुराल में तुम्हारे साथ शादी करके आ ही गई अरमान।
देखो पंजीरी, मैं तुम्हें अच्छे से समझता हूँ, कब तुम खुश होती हो कब दुखी। और ये जो मुस्कुराहट का नकली मुखौटा पहना है ना तुमने, मैं जानता हूँ अपनी माँ से लड़कर आई हो तो मन दुखी है, है ना?
देखो, मेरे सामने स्थिति ऐसी ही थी अरमान कि मुझे दोनों में से किसी एक को चुनना पड़ा। माँ अभी समझ नहीं रही है, लेकिन शादी के कुछ समय बाद जब वह मुझे तुम्हारे साथ खुश देखेंगी तो समझ जाएंगी।
जरा मेरा घर देखो, झोपड़ी जैसा है, जहां इतने लोग हैं और खाने पीने की भी दिक्कत रहती है। तुम कैसे एडजस्ट करोगी? ये तुम्हारा महल नहीं, मेरा झोपड़ी जैसा घर है।
अरमान, सब सही हो जाएगा, मुझे उम्मीद है। चलो अब मुझे अपनी सासू माँ से भी मिलवा दो। फिर अरमान पंजीरी को घर ले जाता है, जहां मामूली फूल पत्तों से देवर और नंद ने घर सजा रखा था और सास उसका बहुत अच्छे से गृह प्रवेश करती है। देखो, हमारे घर की सुंदर लक्ष्मी आ गई, अब हमें और कुछ नहीं चाहिए। बहू, अपनी छोटी सी झोपड़ी जैसे घर में तुम रह तो पाओगी ना? देखो, अगर नहीं रह पाओ तो तुम्हें कुछ भी चाहिए हो हमें बताना, हम वो सब करेंगे।
हाँ बेटा, हम समझ सकते हैं, तुम इतने बड़े घर से आई हो तो मखमल के गद्दे पर सोई होगी, एसी फ्रिज सोफे की आदत होगी, लेकिन इस घर में ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, हम कोशिश जरूर करेंगे।
हाँ भाभी, और आपका देवर तो यही है, कुछ भी चाहिए हो तो इशारा कर देना, बस काम हो जाएगा।
और भाभी, बस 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 बस, मैं सब समझ चुकी हूँ। आप सब मेरा बहुत ख्याल रखेंगे और आप सब मुझसे प्यार करते हैं। जा पायल, अपने भैया भाभी को कमरे में छोड़ दे। फिर पायल अपने भैया भाभी को कमरे में ले जाती है। वैसे ये कमरा छोटा है पर मैं एडजस्ट कर लूंगी। और कोई कमरा नहीं है क्या घर में? और आप सब कहाँ सोएंगे?
अब वो वो भाभी इस घर में सिर्फ एक कमरा था जो हमने आपको दे दिया है, बाकी तो हॉल है, उसी में ही रसोई है, वहीं हम सब सोते हैं। मेरा ऐसा सवाल करने पर मेरी नंद कितना हिचक रही है। मुझे शायद ऐसा नहीं कहना चाहिए था। अरे पायल, मुझे प्यास लग रही थी, थोड़ा सा पानी मिलेगा? हाँ भाभी, मैं अभी लेकर आती हूँ। पायल पानी लेने चली जाती है, तभी कमरे में उसे मच्छर काटने लगते हैं, जिसे वह ताली मारकर मारने की कोशिश करती है। अरे मर जा, मर। हो हो, यहाँ पर कितने मॉस्किटोज हैं।
तुम परेशान मत हो पंजीरी, मैं मार्टिन ले जाऊंगा और तुम्हें मच्छर नहीं काटेंगे। और ये लो, चद्दर ओढ़कर सो जाना।
ओके, वॉशरूम बताओ, मुझे कपड़े चेंज करने हैं।
घर के बाहर ही वॉशरूम बना है।
ओहो, अब मुझे बाहर जाना पड़ेगा। मेरे उस घर के हर रूम में अटैच बाथरूम है। सो सॉरी अरमान, मुझे वहाँ का जिक्र नहीं करना चाहिए था। मैं रह लूँगी, तुम मुझे थोड़ा टाइम दो, मैं इस घर में एडजस्ट हो जाऊंगी। पंजीरी अपने कपड़े लेकर घर के बाहर के बने बाथरूम में चली जाती है, जो बड़ा अजीब सा था। ओहो, ये तो बड़ा छोटा सा बाथरूम है। मैं कैसे रहूंगी इस घर में, मुझे रहना ही होगा। माँ को इतना प्रवचन जो देकर आई हूँ। शीशा भी टूटा हुआ लगा यहाँ। पंजीरी अपने कपड़े चेंज करने के बाद रूम में सो जाती है। अगले दिन सास चूल्हे पर रोटी बना रही होती है। ये क्या माँ जी, यहाँ पर गैस नहीं है, आप चूल्हे पर खाना क्यों बना रहे हैं? और आज तो मेरी पहली रसोई थी, मुझे खाना बनाना चाहिए। हाँ बहू, लेकिन तेरे घर में तो वो क्या बोलते हैं, मॉडर्न अमीर वाली किचन होगी ना, और ये तो गरीब झोपड़ी का चूल्हा है, तुझे इस पर खाना बनाना नहीं आएगा, इसलिए मैंने ही बनाना शुरू कर दिया।
हाँ भाभी, और आपको काम करने की कोई जरूरत नहीं है, हम है ना, आप आराम करिए।
अरे मैं कोई बीमार थोड़ी हूँ जो आराम करूँ, और मैं मेहमान भी नहीं हूँ, इसलिए मैं चूल्हे पर चाय बनाऊंगी सबके लिए। माँ जी मुझे चाय बनाना सिखाएंगी ना? तू कहती है तो ठीक है।
अरे ये एक ऐसी बात है तो आ, मैं भी बहू के हाथ की चाय पीना चाहूंगा।
बिल्कुल पापा जी। भाभी, मुझे आपके हाथ का पास्ता खाने का बहुत मन था, पर मैं भूल गई कि आप चूल्हे पर पास्ता नहीं बना पाओगी। अब ये तो पता नहीं, लेकिन मैं कोशिश ज़रूर करूंगी। फिर पंजीरी अपनी सास के बताने पर चूल्हे पर चाय बनाती है। चूल्हे में आंच करने के लिए फूंक मारती है, जिससे उसकी आंखों में धुआं चुभ जाता है। आह माँ जी, माँ जी मेरी आंखें। ओ बहू, इसीलिए मैं तुझे मना कर रही थी, तुझे इस पर खाना बनाने की आदत नहीं है। रोहित जा अपनी भाभी की आंख धुलवा दे।
जी माँ।
ये कहकर रोहित अपनी भाभी की पानी से आंख धुलवाता है, जिसके बाद उसे ठीक लगता है। पंजीरी वापस घर में जाती है तो देखती है सास और नंद चूल्हे पर परेशान होकर खाना बना रहे होते हैं। सब यहाँ कितने अच्छे से मेरा ख्याल रखते हैं और माँ जी पायल खुद चूल्हे पर बड़ी मुश्किल से खाना बना पा रहे हैं। काश इनके पास गैस होती, अच्छा किचन होता। कुछ देर बाद सब एक साथ बैठकर खाना खा लेते हैं। दिन गुजरते हैं। धीरे धीरे पंजीरी देखती है कि उसके ससुराल वाले कितने दयालु और नर्म दिल के हैं, जो अपनी बहू के लिए जमीन पर सो रहे हैं, खुद रूखा सूखा खाना खा रहे हैं, लेकिन उसको अच्छा खाना दे रहे हैं। एक शाम रोहित गजेंद्र से कहता है,
माँ पिताजी यहाँ पर मेरे पांच सौ रुपए रखे थे, वो कहाँ हैं? मुझे अपने लिए न्यू बुक लानी थी।
बेटा वो पांच सौ मैंने खर्च कर लिए हैं, बहू के कमरे का पंखा नहीं चल रहा था तो मैं ठीक कर दिया उसको।
पापा आपने ऐसा क्यों किया? बड़ी मुश्किल से ट्यूशन बच्चों को पढ़ाकर मैंने अपनी किताब का इंतजाम किया था। इस घर में कुछ नहीं है, अब मैं पढ़ाई कैसे करूंगा?
<laughs> थोड़े दिन रुक जा बेटा, मैं तुझे किसी तरह पैसे दे दूंगा।
हे भगवान, सब लोग मेरा कितना ख्याल रखते हैं। पापा जी ने अपने बेटे की किताब के पैसे से मेरे कमरे का पंखा सही करवा दिया। कभी माँ जी और पायल मेरे खाना बनाते हुए परेशान हो रहे हैं तो कभी अरमान मेरे लिए मच्छरों से लड़ते हैं, और मैं अपने परिवार के लिए क्या कर रही हूँ? मुझे कुछ तो करना ही होगा। पंजीरी छुप कर सब सुन लेती है और अपने कमरे में चली जाती है। रात को उसे नींद नहीं आ रही थी, लेकिन घर में सब लोग सो गए थे। बाहर आंधी तूफान का ऐसा तेज मौसम हो रहा था कि आंधी से झोपड़ी का छप्पर उड़ गया और एक टुकड़ा उन लोगों पर गिरने वाला था, पर मौके पर पंजीरी आकर अपने हाथ से बचा लेती है। उसके हाथों से खून निकलने लगता है। आवाज से सब लोग उठ जाते हैं। आह! अरमान, अरमान जल्दी आओ, मुझे तुम्हारी जरूरत है। माँ जी, पापा जी, पायल, रोहित, जल्दी से सब उठ जाइए। आह! फौरन अरमान आकर पंजीरी की मदद करता है और घर वाले भी उठकर खड़े हो जाते हैं। इसके बाद सब डर जाते हैं।
बाप रे बाप, आज तो बहू ने बचा लिया, वरना हम सब तो दब जाते।
शुक्रिया बहू, तूने हम सबको बचा लिया, पर तू कैसे पहुंची? अरमान देख तो बहू के हाथ में कितना लग गया है, पहले इसके मरहम पट्टी कर। रोहित जल्दी से फर्स्ट एड बॉक्स देता है और अरमान पंजीरी के हाथों पर दवा लगाकर पट्टी कर देता है।
पंजीरी, तुमने मेरे परिवार के लिए अपने आप को खतरे में क्यों डाल दिया? देखो कितनी चोट लग गई।
चुप करो, ये तुम्हारा परिवार नहीं मेरा भी परिवार है और अपने परिवार की रक्षा करना मेरा फर्ज है। वो तो शुक्र है मैं पानी पीने आई थी, तेज आंधी से छप्पर गिर पड़ा और उसी वक्त मैंने देख लिया, वरना आज अनर्थ हो जाता। माँ जी, पापा जी, अब आप सबको मैं और परेशानी में नहीं देख सकती। मैंने फैसला किया है कि मैं इस झोपड़ी को महल जैसे घर में बदल दूंगी। मेरे पास कुछ पैसे हैं, रोज रोज आप सब परेशान होते हैं, ये सब मैं अपने लिए नहीं आपके लिए करना चाहती हूँ। नहीं बहू, हम तेरे परिवार के पैसों से अपना महल खड़ा नहीं कर सकते, माफ कर दे हमें। चिंता मत कीजिए, इस बात को मैं शाम से ही सोच रही थी, फिर मुझे याद आया कि मेरी एफडी है जो मम्मी पापा ने मेरे लिए सेव करके रखे थे। मुझे मम्मी पापा से पैसे नहीं मांगने पड़ेंगे। दोबारा से ऐसा हादसा हो इसका मैं इंतजार नहीं करूंगी। पक्का घर बनवाना जरूरी है, मुझे आप लोगों की जान ज्यादा प्यारी है। भाभी आप सच में बहुत अच्छी हैं, इतने अमीर घर से होने के बाद भी आप में जरा भी घमंड नहीं है। अब तक कोई और होता तो हमें नचा देता। थैंक यू सो मच भाभी।
हाँ बहू, भगवान तुम्हें ऐसे ही सदा खुश रखे, हम तो धन्य हो गए तुम्हें पाकर।
फिर सब लोग जैसे तैसे सो जाते हैं। अगले दिन बैंक जाकर पंजीरी एफडी तुड़वा देती है और उन पैसों से किराए की जगह पर रहकर अपने झोपड़ी वाले ससुराल को महल जैसा बनवाने के लिए छोड़ देती है। तीन महीने में तीन मंजिल का सुंदर सा घर तैयार हो जाता है, जहां सबके अपने अपने bedroom, modern kitchen, attach bathroom, सुंदर सी बालकनी और छत होती है। अपने सास ससुर का घर में आरती कर गृह प्रवेश करवाती है। आइए माँ जी, पापा जी, सब आइए और अपनी झोपड़ी को महल में बदलता हुआ देख लीजिए। पायल, रोहित, तुम दोनों के तो अपने अलग कमरे हैं। सच्ची भाभी, ये पंजीरी सबको कमरा, किचन और पूरा महल जैसा घर दिखाती है और सुंदर सा बड़ा मंदिर भी। ये देख सबकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। बहू, तूने हमारे लिए जो किया है ना, वो कोई नहीं कर सकता था। मैंने कहा था ना, हमारे घर में लक्ष्मी आई है।
हाँ बहू, इतना मान सम्मान, इतनी खुशी और इतना बड़ा महल जैसा घर तू ही हमें दे सकती थी।
अब आप लोग मेरी कितनी तारीफ करेंगे, बहुत है। सब बड़े से डाइनिंग टेबल पर बैठकर खाना खा ही रहे होते हैं कि अरमान पंजीरी की माँ रोहिणी को ले आता है, जिसके बाद रोहिणी पंजीरी से माफी मांगती है और सब खुशी खुशी रहने लगते हैं। एक बात समझना बहुत जरूरी है, घर चलाना या घर बनाना सिर्फ घर के आदमियों का ही काम नहीं होता। ये जितनी जिम्मेदारी एक लड़के की है, उतनी ही लड़की की भी। इसीलिए हमें अपनी बेटियों को, बहनों को भी इतना काबिल बनाना चाहिए कि कल को ऐसी परिस्थिति उनके सामने आए तो वो भी अपने घर को महल बना सकें। आप अगर ऐसी किसी साहसी लड़की को जानते हैं तो उसके साथ ये कहानी जरूर शेयर करें।